हलो एबरीबन बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में आज हम आप लोगों को लेके आए हैं अरजुन की चाल की चाय ये आरवेदिक चाय आपके सरीर की 100 बीमारियों को खत्म करने की ताकत रखती है आप भी इस चाय को रोज मर्रा की जिन्दगी में शामिल करें पर चाय को बनाना शुरू करते हैं इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को जरूर दबा ले तो देखिए अरजुन की छाल की चाय बनाने के लिए हमने अरजुन की छाल को लिया है इसके साथ ही हमने कुछ और भी लिया है क्योंकि हम इसे और ज़्यादा गोणकारी बनाएंगे इसके लिए हमने थोड़ा सा एक तुकड़ा अद्रक का कस के लिया है इसके साथ ही तुलसी के पत्तों को हमने धोकर ले लिया है और साथ में ले लिया है हरी, लाइची, चार-पांच, काली मिर्च और दो लॉंग इनसे ये चाय और भी ज़्यादा सेहत मंद हो जाती है चलिए चाय को बनाना शुरू करते हैं ये जो चाय है ये रक्त-पित नासक है और कफ को भी नाश करती है इसके लिए हमें चाहिए कम से कम दो गिलास पानी और एक गिलास दूद ये मैं दो लोगों के लिए दो कप चाय बना रही हूँ जिसके लिए ये जो मेरा गिलास है इसमें केवल एक कप के बराबर ही सामिगरी आती है तो आज मैंने कप से मेजरमेंट ना करके ये काच की गलास से मेजरमेंट किया है तो ये गया भगोने में एक गलास और ये दो गलास दो गलास पानी डाला है और इसके साथ ही ये गलास दूद हमने डाल दिया है इसके साथ ही हम इसमें अरजुन की छाल दो टेबल स्पून भर के डाल देंगे यानि एक कप में एक टेबल स्पून और ये एक इंच अद्रक का टुकड़ा जिसको कस के डाल दिया है इसके साथ ही हम ये जो तुलसी के पत्ते लिए हैं इनको हाथ से तोड़ के डालेंगे आप चाहें तो इनको कूट के डाल दें और भी ज़्यादा रस निकल जाएगा इनका रस ही फाइदे मंद होता है अब हम क्या करेंगे ये जो मसाला है खड़ा मसाला लॉंग इलाइची और काली में चीज़ को हम खरल में कूट के इसमें डाल देंगे अब हम खरल में चीज़ के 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 डाल देंगे अब हम जन्बरी और फर्वरी चार महीने तो रेगुलर ही पीजिए क्योंकि ये इसकी तासीर गरम होती है और ये ठंडग में बहुत जादा फायदा करती है अब हमने गुड़ को डाल दिया है तो गुड़ डालने के बाद हम आप को कर दो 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 कर दो